दोस्तों, इस चैनल पर आप एक बात अच्छे से जानते हैं कि ये पूरी क्रिप्टो की जो बियर मार्केट आई थी, इस फसाद की जड़ है रिसेशन और उसका कारण है बढ़ती हुई इन्फ्लेशन। दोस्तों, एक अर्ली डेटा आ रहा है जो ये बता रहा है कि शायद जो हमारा इन्फ्लेशन का नंबर पिछले आठ, अगले आठ नौ दिनों में जो अनाउंस होगा, जनवरी का जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ने वाला है, and that is not going to be a good sign for crypto currencies और फुल मार्केट। वो मार्केट जिसने पिछला पूरा एक महीना फुल एंजॉय किया है, जिसमें कई ऑल्ट कॉइन्स ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। हम बात करेंगे यहाँ पर उस ग्रे सिग्नल की जो इन्फ्लेशन के बारे में है, हम बात करेंगे जो ऑल्ट कॉइन का सीजन है उसके बारे में, और बिटकॉइन शॉर्ट और लॉन्ग टर्म में कैसा प्रदर्शन करने वाला है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अब यहाँ पर फिर से एक राइजिंग वेज बनता हुआ दिखाई दे रहा है। फोर आवरली टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं एक राइजिंग वेज जिसका पिनेकल यानी कि टिपिंग पॉइंट शायद नज़दीक है। अगर मैं इन सब इन हाई स्कोर इन लोज को जोड़ूं तो यहाँ पर एक ट्रायंगल बन रहा है जो कि अपने पिवटल पॉइंट पर है, विच शुड ब्रेक आउट और ब्रेक डाउन, क्योंकि प्राइस ज़्यादातर साइडवेज मूवमेंट कम ही करता है। ना केवल ये मैं केवल फोर आवरली टाइम फ्रेम की कुछ कैंडल के बेसिस पर कर रहा हूं, बट ऑल्सो सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट प्राइस मूवमेंट का जो कि होता है वॉल्यूम्स। यहां पर मैं आपको वॉल्यूम चार्ट दिखाता हूं। अगर आप नीचे वॉल्यूम की कैंडल्स देखें तो आप क्लियरली देख पाएंगे कि वो एक्सट्रीमली डिक्लाइनिंग स्टेज पर है, ऑलमोस्ट नील के बराबर वॉल्यूम्स है पूरे फरवरी महीने में। ये जनवरी के मुकाबले बहुत कम है। इनफैक्ट अगर आप पूरे क्वार्टरली बेसिस पे देखें, दिसंबर और जनवरी से भी, so this could be the quarterly low of volume, which is a sign कि मार्केट में बड़ा ब्रेक डाउन या ब्रेक आउट आने वाला है। प्राइस एक बड़ा मूवमेंट लेगा क्योंकि वॉल्यूम जो है ना वो थोड़े समय तक ही शांत रहती है। वॉल्यूम कम होने का मतलब है कोई एक व्यक्ति आएगा जो बड़ी मात्रा में खरीदी या आ, आ, सेल करेगा और वहां से जो है प्राइस बड़ा मूवमेंट लेगा। अगर इस लाइन को मैं एक्सटेंड भी कर दूं, क्योंकि कुछ लोग मुझे पता है अल्ट्रा शॉर्ट टर्म टाइमलाइंस को प्रेफर नहीं करते हैं, वो कहते हैं short term trend is not viable, तो भी आप देखेंगे कि प्राइस जो है वो इसी चैनल में चल रहा है। अगर मैं जनवरी को भी इंक्लूड कर लूँ तो यहाँ से ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। जो लोग नहीं समझते हैं टेक्निकल टर्म्स, या तो प्राइस इस लाइन के ऊपर उछाल करके जाएगा या उसके नीचे नीचे घूमता रहेगा। एक तरफा प्राइस मूवमेंट होगी और इस ब्रेकडाउन के बेसिस पे हम लोग जो है अपना आगे का निर्णय ले सकते हैं। जैसा मैंने कहा, हम इसको we can extend this trend line all the way down to January also and it is similar. ये तो ये हमारे पास ये एटलीस्ट एक सपोर्ट लाइन रहेगी जो इस नीचे की तरफ है। अगर हमारा प्राइस इस सपोर्ट लाइन को ब्रेक करता है तो फिर हम जो है नीचे गिरेंगे। इसीलिए मेरे विचार से आज संडे है, वैसे भी it's a good time to analyse last week and coming week. अगला हफ्ता इस ट्रेंड लाइन के बेसिस पे अपना दिखाएगा कि हरकत की हम ऊपर जाते रहेंगे या दोबारा से हम बीस हज़ार की तरफ जाएंगे। और अगर आप गौर से देखें तो ये चौबीस हज़ार वाला जो हमारा ऑरेंज लाइन है, दिस हैज़ बीन डिसाइसिव. हमने जब यहाँ पर आप जुलाई में देख लीजिए, बिल्कुल middle of the bear market में हमने तीन बार यहाँ पर अटेम्प्ट मारा था चौबीस हज़ार आठ सौ के ऑरेंज बॉक्स को ब्रेक करने के लिए। यहाँ पर तीसरी बार, तीसरी बार और भी बड़ा अटेम्प्ट था। ये this was spread across one month, एक महीने में तीसरी बार अटेम्प्ट हुआ और यहाँ से फिर हम नीचे नीचे जाते रहे। और इस बार भी अगर आप देखेंगे तो हल्का सा अटेम्प्ट हुआ है, छोटा अटेम्प्ट हो सकता है कि एक अटेम्प्ट और हो चौबीस हज़ार आठ सौ को भेदने का, बट इसको ब्रेक करना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर जो चौबीस आठ सौ है, this was a result of June July में जो सेल्सियस और सेल्सियस के कारण जो पतन हुआ था, वॉयेजर के कारण जो पतन हुआ था, उसके कारण से हालांकि हमने एफ टी एक्स वाले सारे लॉसेज अपने रिकवर कर लिए हैं। एफ टी एक्स के बाद जब बिटकोईन क्रैश हुआ था तो चौबीस हज़ार के आसपास ही क्रैश होकर सीधा पंद्रह हज़ार गया था। तो एफ टी एक्स के नवंबर वाले क्रैश हमने सारे डाइजेस्ट कर लिए हैं, वी आर बैक, बट हमें ये मेंटेन करना जरूरी है। But overall long term picture is not in trouble, even if price यहाँ से चौबीस हज़ार से डिक्लाइन करके बीस हज़ार तक जाता है, आपको लॉन्ग टर्म टाइम फ्रेम में जो आपके सामने ये वीकली टाइम फ्रेम दिख रहा है, ज़्यादा कुछ नहीं दिखेगा। डेफिनेटली जैसा मैं हर बार वीडियो में कहता हूँ, चीज़ें लगातार सीधी रेखा में ऊपर नहीं जाएंगी, बीच में लंबी लंबी आपको रेड कैंडल्स भी दिखेंगी जो बिटकोईन के प्राइस को नीचे लेके जाएंगी। आगे मैं इंपॉर्टेंट इन्फ्लेशन डेटा के बारे में बात करूं उससे पहले मैं बिटकोईन की डोमिनेंस और ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बात कर लेता हूं। बिटकोईन की डोमिनेंस 44.17 से क्रैश होकर नीचे आई है, जैसा कि एक्सपेक्ट किया किया गया था। ये वीकली टाइम फ्रेम आप देख रहे हैं, हालांकि मुझे उम्मीद नहीं थी कि हम इस लाइन के ऊपर जा पाएंगे। और अगर आप टेक्निकल्स की बिल्कुल ब्यूटी देखें तो एक वीकली कैंडल हम इसके ऊपर क्लोज नहीं कर पाए। जैसे ही हम इसके ऊपर वीकली कैंडल क्लोज करने वाले थे, हम सीधा नीचे आके गिरे। इसका मतलब बिटकोईन की डोमिनेंस यहीं पर रुक जाती है। मैं एक बारी फॉर अ चेंज इस लाइन को हल्का सा एडजस्ट कर देता हूँ। जो भी चेंजेस हम इन अपनी सपोर्ट रेजिस्टेंस लाइन में करते हैं, ऑरेंज लाइन्स में करते हैं, बॉक्सेस में करते हैं, आपको दिखा के करते हैं। तो ये 44.17, 44.3 जो है हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट रहेगा। Even if bitcoin comes back again, dominance ऊपर जाती है तो भी यहाँ पर टेस्ट होगा और यहाँ से जो है ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर जाने की श्रृंखला और चालू होगी। ये एक कैंडल जो है, दिस वाज द रीजन कि ऑल्ट कॉइन्स ने इतना अच्छा परफॉर्म किया है। Ethereum ने, सोलाना ने, कई ऑल्ट कॉइन्स ने हंड्रेड्स ऑफ परसेंट के गेन दिए हैं। अगर ये डोमिनेंस और नीचे जाती है, आप देख सकते हैं आपके सामने स्नैपशॉट है, एफ टी एम फैंटम में one eighty percent, D Y D X one fifty five percent. जितने ज़्यादा कमज़ोर ऑल्ट कॉइन्स ज़्यादा गिरे थे वो ज़्यादा अच्छी वापसी कर रहे हैं। बिटकोईन के स्लो होने का एक कारण ये भी है, डिक्सी इंडेक्स, डॉलर इंडेक्स ने हल्की सी वापसी करी है, लगातार नीचे जा रहा था, एक सौ, ऑलमोस्ट एक सौ बीस तक हम जाने वाले थे, उसके बाद से नीचे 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 जा रहा था, एटलीस्ट रुका है 101 पर, 101 की सपोर्ट लाइन को टेस्ट करके ऊपर आया है। और डेली टाइम फ्रेम पर हो सकता है कि एक बार 103, 104 को दोबारा टेस्ट करे और फिर से नीचे जाएगा, क्योंकि चीज़ें ना ही सीधी रेखा में ऊपर जाती हैं ना ही नीचे जाती है। डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स नीचे जाएगा जितना ज़्यादा उतना ज़्यादा बिटकोईन को, क्रिप्टो को, स्टॉक मार्केट को फायदा होगा। यहाँ पर बिटकोईन सीजन यानी कि बिटकोईन और ऑल्ट कॉइन्स में कौन ज़्यादा पहलवान है, उसमें बिटकोईन अभी तक जीत रहा था, नीचे ही नीचे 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 बिटकोईन सीजन जा रहा था, इसका मतलब बिटकोईन की स्ट्रेंथ बढ़ रही थी और ऑल्ट कॉइन की स्ट्रेंथ कमजोर हो रही थी। बट ये भी हमारे पास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेंज थी 25 की जो हमने लाइन बना रखी है, इसके नीचे जितना बिटकॉइन जाएगा उतना बिटकॉइन स्ट्रांग होगा, but ultimately it had to go back up and now just it started going back. अगर आप हिस्ट्री में भी देखें 2019 में भी बिटकॉइन की जो स्ट्रेंथ ऊपर जाती थी और बिटकॉइन सीजन जो है अपने पूरे परवान पर था, altcoins were performing very very bad compare to bitcoin. But power देखिए, बिटकॉइन सीजन हल्का सा फ्लिप हुआ है और ऑल्ट कॉइन्स इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अब यहां पर बात करते हैं the elephant in the room, बड़ा डेंजर, इन्फ्लेशन। दिसंबर का इन्फ्लेशन नंबर 6.5% आया था। अगर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताऊं यहां से कि December is year on year, December 2021 versus December 2022, December 2021 के मुकाबले इन्फ्लेशन महंगाई 6.5% बढ़ी थी। बट अगर आप गौर करें इस चार्ट को तो पिछले साल भी 2021 दिसंबर के बाद ही इन्फ्लेशन तेजी से ऊपर जाना शुरू हुई थी। तो अगर आप देखें दो हज़ार दिसंबर 21 में ऑलरेडी 6.8% थी, 2020 के मुकाबले नवंबर 2020 और नवंबर 2021 के मुकाबले 7% करीब इन्फ्लेशन थी। बट अगर आप जनवरी 2022 देखें 7.5%, फरवरी में और भी ज़्यादा 8.5%, 9%। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जनवरी 2022 से अगर आप तुलना करेंगे, जनवरी 2022 ऑलरेडी बहुत ज़्यादा महंगाई वाला महीना था, उसके मुकाबले जनवरी को अगर आप 2023 को कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली आप अगर बेस बड़ा हो तो उससे बड़ा तो क्या ही जाएंगे। बट यहाँ पर यही मेरा अवधारणा है कि मुझे एक डर लग रहा है कि I was expecting कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च 2022 ऑलरेडी इतने ज़्यादा इन्फ्लेटेड मंथ्स थे, हमें आसान होगा जनवरी 2023 में, फरवरी 2023 में उसको ब्रेक करना। बट एक अर्ली साइन अगर आए हैं, अगर हम मंथ ऑन मंथ की बात करें तो मैंने ईयर और ईयर बताया, दिसंबर 2022 के मुकाबले जनवरी 2023 की जो सीपीआई है, MOM month on month, वो ऑलरेडी 0.5% बढ़ी है। दिसंबर के मुकाबले जनवरी में महंगाई बढ़ी है। अब ये जनवरी 2023 जनवरी 2022 की तुलना में कैसा रहेगा ये हमें 8-10 दिन में परिणाम पता चलेंगे। तो बट अगर इससे कुछ भी पता चलता है इस, इस सिग्नल से, इस चार्ट से कि महंगाई अगर बढ़ने लगती है दोबारा से, तो फिर फेडरल गवर्नमेंट जो है वो हमारी हेल्प नहीं कर पाएगी, वो रेट को और एग्रेसिवली हाइक करेगी। जो उन्होंने पिछली एफओएमसी मीटिंग में कहा था कि नहीं हम शायद रेट कट करना इस साल तो नहीं करेंगे, अगले साल से कट करेंगे और इस साल रेट हाइक रोकेंगे, वो अपने डिसीजन पे फिर से विचार करेंगे। तो ये मैं आपको अर्ली साइन ऑफ रिस्क दिखाना चाहता था। इस बार वाली इन्फ्लेशन के नंबर के लिए अपनी कुर्सी की पेटियां बांध लीजिए, क्योंकि ये वाली जो इन्फ्लेशन का नंबर है ये काफ़ी हद तक डिसाइड करेगा। अब मान लीजिए खुदा ना खास्ता जो 6.5% दिसंबर 2022 की इन्फ्लेशन थी, अगर जनवरी के आंकड़े पाँच साढ़े पाँच परसेंट आते हैं, यानी कि बहुत ही अच्छे आते हैं, तो फेड हो सकता है कि अगले महीने रेट हाइक करे ही ना, and that will be magical for crypto currency. But अगर ये 6.5% की तुलना में जनवरी 2023 की इन्फ्लेशन सात साढ़े सवा सात परसेंट आ जाती है, सिक्स पॉइंट एट भी आ जाती है, तो फेड डर जाएगा कि यहाँ पर जो है ना नीचे जाता हुआ ट्रेंड रिवर्स हो गया है और यहाँ पर फेड जो है फिर रेट हाइक करने लगेगा और अग्रेसिवली, और रेट कट के बारे में तो सोचेगा ही नहीं। अब यहाँ पर आ, कुछ पॉजिटिव भी बात कर लेते हैं, हालांकि ये आंकड़े देखने के बाद ही पता चलेगा। रशिया की जो स्बेरबैंक है वो Ethereum based डेवलपमेंट चाह रहा है, तो Ethereum के बेसिस पे वो अपनी डीफाई प्लेटफॉर्म बनाना चाहता है। जब एक सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा डिसीजन लेती है so that is very good for the use of blockchain. तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Ethereum की। अगर ऐसी डेवलपमेंट लाइव होती है तो बड़ी वॉल्यूम्स में you know usage होगा Ethereum का। और Ethereum का वैसे भी मैं फ़ैन हूँ, केवल मैं वेट करना चाहता हूँ Ethereum की जो मास सेलिंग होने वाली है, मास अनलॉक होने वाली है मार्च में, उसको एक बार जाने देते हैं तो Ethereum का हमें रियल बॉटम और रियल you know growth पता चलेगी। Ethereum मुझे कोई डाउट नहीं, एक दस हज़ार डॉलर का you know token है आज से दो साल में, तो ये तो बहुत ही I mean अब एक बिटकोईन से ज़्यादा रिटर्न देने वाली चीज़ है। बहरहाल अगर आप हमारे रिवॉर्ड्स का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, पचास हज़ार डॉलर तक की बोनस रिवॉर्ड है, उनका फ़ायदा उठाना मत भूलिए। और हाँ, आपको मैं अपनी तरफ से पचास डॉलर का इनाम देना चाहूँगा अगर आप ट्यूसडे तक ये सवाल का जवाब देते हैं। दोस्तों मेरे मुझे लग रहा है कि जो इन्फ्लेशन का जो रिवर्सल है ये थोड़ा सा शायद पार्टी में विघ्न डाल सकता है। जो हमारी दिसंबर की 6.5% की इन्फ्लेशन थी, जनवरी में शायद 6.5 से नीचे ना आए। आपको क्या विचार लगता है कमेंट कीजिए और अपना BUSD address डालना मत भूलिए। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।